और यह जो 12-13,000 रुपया कमाने वाला अकाउंटन्ट को पिछले 15 साल से इतनी एड़ेस्मेंट की आदत हो गई कि अब अगर उसको कोई बोले ना बड़ा कुछ चाहिए बोलता है नहीं चाहिए अपना तो रोज यही चलता है This is the problem हम में से कहीं लोगों को एड़ेस्ट करने की इतनी आदत हो गई है कि हम अभी बड़ा सपना देखना ही बूल गए हम बड़ा सपना देखना ही बूल गए और यही है problem life का Are you clear? तो आसान है एड़ेस्ट करना मुश्किल है मारुती लेना आसान है two bedroom में रहना ही रोंडा में travel करना मुश्किल है अपना बहुत बड़ा गाड़ी लेना आसान है train में सफर करना मुश्किल है train में सफर करना और आसान चीजों की आदत हो गई हमको and therefore बड़ी चीजों से हम घबराते हैं यह हम clear नहीं है this is the problem with life and therefore your strength is not your strength आपकी ताकत आपकी ताकत नहीं है your strength to form the habit comes from your purpose आपके अंदर वो सब आदते develop आपके परपस से होते तो परपस बहुत strong होना चाहिए आप market में product बेचने या किसी को enroll करने नहीं जाते हो क्योंकि अगर product बेचने को जाओगे और किसी को enroll करने जाओगे और किसी को meeting के लिए बुलाने जाओगे तो वो तुमें इतना problem सुना देगा कि तुम निराश हो जाओगे आज के बाद आप market में इसलिए जाते हो ताकि आपका purpose अच्छी बोजावे जो आदमी secure life में लोगों को जोडने के लिए market में जाता है जो आदमी secure life में आदमी को meeting के लिए बुलाने को आदमी जाता है जब वो आदमी को आगे वाला आदमी चार objection और rejection और तकलीफ सुनाता है निराश हो जाता है यह आदमी और वो वापिस आ जाता है and therefore लेकिन अगर वो आदमी CG road में अपना 4 bedroom hall kitchen 14 January 2008 तीन बज़े दुपेर को लेने के लिए market में जाता है और लोगों को समझाता है जब लोग उसे जापड मारता है तो उसे एसासी नहीं होता क्यूंकि कहीं की जापडख खाने से अगर घर आता है अगर घर खरीदने को मिलता है किसी के किसी 4-8-10 बीस आदमी का जापड रोजग काने से अगर घर मिल जाता है को यह नहीं मालुम क्यों जापड क्यों खा रहे है। तो this is the game, आपकी ताकत नहीं है, आपके अंदर ताकत आती है, वो सब आदर ड़िए, आपको अच्छा नहीं लगता आपके पर्पस से It is the strength of your purpose that forces you to do what you don't like to do, आपको जो अच्छा नहीं लगता वो करने के लिए आपका पर्पस आपको प्रोचाहित करता है। It is not your strength, आपका ताकत नहीं है। So please understand my dear friends, men need habits, machine needs momentum, आदमी को आदत लगती है, machine को momentum लगती है। जैसे एक lift है, lift, hotel में जाते हैं, तो lift है या elevator बोलते हैं, वो lift में हम जैसी चड़ते हैं, lift का दरवाजा बंद होता है, तो हम क्या दबाते हैं? हम बटन दबाते हैं, चोथे माले का पाचो, जैसे हम बटन दबाया, lift उपर गया। कैसे गया? जैसे बटन दबाया, lift के अंदर एक motor है, lift के अंदर एक motor है, बटन दबाया, motor activate हुआ, lift उपर चला गया। एक train है train, train आप आप नहीं आगे जाती, train के आगे क्या होती है? इंजिन होता है, इंजिन, train को आगे बढ़ाने के लिए, इंजिन का आदमी, motor man, इंजिन को चालू करता है, इंजिन activate होता है, वो gear डालता है, या जो भी है, और train आगे बढ़ती है, तो train को बढ़ाती है, इं पर खड़ी है प्लेन को उड़ाने के लिए पाइलेट चालू करता है इंजिन और इंजिन को चालू करने के बाद जब उसको पावर मिलता है तो बटन दबाता है तो प्लेन उड़ जाती है तो प्लेन को उड़ने के लिए इंजिन ट्रेन को चलने के लिए इंजिन लिफ्ट क को उठने के लिए आदत अब आदमी के पीछे मोटर तो नहीं लगा सकते कि बोला सुबह सुबह 8 बजे साले को फोन कॉल करना है लिस्ट बनाना है इसको ज़रा मोटिवेट करते तो पीछे से उसको 7.75 का तुलू पंप लगा दिया तो ये सुबह सुबह एकदम बड़ा मोटिवेट हो गया बोले किदर है कस्टमर और उसके अंदर जान बर गई अब अगर ऐसा कोई मोटर है और अगर ऐसा मैनिफेक्चर हो गया किदर वर्ल्ड में तो मैं आप लोग को फोन करके बता दूँगा तब तक आपको यह मोटर नहीं है आपका मोटर है आपकी आदत अगर अच्छी होगे तो आप उठ जाओगे तो आदमी को लगता है आदत मशीन को लगता है मोमेंटम अच्छी आदत हो के बिना आप आगे बढ़ नहीं सकते हो You cannot move without habits और सब habits होती है जैसे सुबह टाइम पे उठना वो आदत होती है जॉगिंग करना वो आदत होती है लिस्ट बनाना वो आदत होती है कॉल करके इन्वाइट करना ये आदत होती है फॉलो अप करना वो आदत होती है presentation पे लेके जाना वो आदत होती है wagon the circle वो जो भी है वो आदत होती है सब चीज सब चीज आदत होती है रोज बुक्स सुनना, बुक्स पढ़ना आदत audio वीडियो सुनना आदत रोज फील्ड पे जाना आदत टीवी में देखना आदत जूट न बोलना आदत, बड़ा सोचना आदत बोला हुआ commitment पूरा करना आदत meeting लेना आदत, training लेना आदत सब साली आदत है तो कहियों की आदत खराब है तो ये life में उठेगा नहीं आज जो भी है आज हम लोग हमारी आदतों की तो मेरा request आप लोगों से यह है my dear friend तह दिल से मैं आप लोगों प्रार्थना करता हूँ कि आज के बाद पहला तो purpose set कीजिए purpose set करने के बाद आदत डेवलप कीजिए गेम खतम हो गया गेम खतम हो गया men form habits and habits form future आदमी आदत डेवलप करता है और उससे बनता है उसका भविश्य men form habits and habits form future and therefore if you deliberately consciously अगर जान बुच के अच्छी आदते नहीं डालोगे तो अझाने में बुरी आदते लग जाएगे अगर जान बुच के रोज लिस्ट नहीं बनाओगे तो अझाने में लिस्ट ना बनाने की आदत पढ़ जाएगी अगर जान भूच के रोज आदमी को call करके invite ने करोगे तो अनजाने में call ना करने की और invite ना करने की आदत लग जाएगे अगर जान भूच के रोज बेचने को नहीं उत्रोगे तो अनजाने में ना बेचने की आदत पढ़ जाएगे अगर जान बुच के रोज अपने आपको motivated रखने के लिए बुक्स और टेप्स और वीडियो और आडियो और सेमिनार एटन नहीं करोगे तो अंजाने में ये सब ना करते हुए अपनी काभिलियत को ना develop करने की आदत पढ़ जाएगे सब कुछ जान बुच के करना पड़ेगा बच्चा भी पैदा करने का है तो कुछ जान बुच के तो करना पड़ेगा ना है लो मैं शादी के ऑटोमेटिक लिए बच्चा पैदा होगे मालूम ही नहीं पड़ा कैसे ऐसा कैसा होगे असला हर काम के लिए जान बुचके कुछ करना पड़ता है पैसे कमाने के लिए कुछ जान बुचके करने पड़ते हैं उसी तरह से डाइमंड बनने के लिए कुछ जान बुचके करना पड़ेगा सिल्वर बनना है और सिल्वर से गोल्ड बनना है और गोल्ड से आपको परल बनना है और परल से आपको टोपैस बनना है और वहां से एमिरल्ड बनना है और एमिरल्ड से अगर आपको इनो रूबी बनना है रूबी से डाइमंड बनना है और रोज आपको अगर लगातार लोग सेमिनार में आवे और लगातार आपके अचीमे के अगर जॉगिंग नहीं करोगे तो अंजाने में एकदम बेस बन जाएगा अगर जान बूझ के अच्छी आदते अच्छा खाना नहीं खाओगे तो अंजाने में बदन में फूर्ती नहीं रहेगी और सेल्स का काम फूर्ती का काम है, मस्ती का काम है तो जान बुचके तुम्हें वो सब करना पड़ेगा जो तुम्हें अच्छा नहीं लगता नहीं तो अंजाने में वो सब कर डालोगे जो तुम्हें अच्छा लगता है और वहाँ पर तुम नीचे जाने को चालो हो जाओगे चार आदते होती है नेटवर्क मार्केटिंग में चार आदते होती है जो जान बुच के डालना पड़ता है The success habits in network marketing after purpose एक तो जान बुच के purpose लिखना पड़ेगा जान बुच के लिखना पड़ेगा जान बुच के date तै करना पड़ेगा जान बुच के जगा तै करना पड़ेगा जान बुच के गाड़ी का नाम तै करना पड़ेगा, कलर तै करना पड़ेगा, जान बुच के ये तै करना पड़ेगा, कि आपके नेटवर्क में कितना आत्मी होना चाहिए, जान बुच के आपको तै करना पड़ेगा, जैसे जान बुच के ये आनन ठाकर, आज जिसके पास क मुझे जून 25 तारीक के पहले ये नेटवर्क में साड़े चार हजार आदमी डालना है और मुझे डाइमंड बनना है और मेरे पास सिर्फ 30 दिन है और मैं जान बुच के करूँगा इसने ये टार्गेट मन में सेट किया है Give him a big hand please अब ये बताईए मुझे अब ये बताईए मुझे की जान बुच के क्या आप इसको डाइमंड बनने में मदद करेंगे जिसका बात एक उसका बाप एक मलोतरा साब मेरे जो गुरू रहे हैं बोलते हैं नायर जिसका बात साला एक उसका बाप एक अभी आपने वादा किया या वादा निभाओ या फिर बाप को दूंडो जिसका बात एक उसका बाप एक नायर ने हमेशा जुबान दिया अपने बास को तो निभाया जान पे खेल के निभाया आनन ठाकर ऐसा एक आदमी है जो पूरे इंडिया में ऐसा कोई इतना खर्चा करके इतना एफ़र्ट लेके इतना आदमी को कोई नहीं कर रहा वो ये कर रहा है जान बुच के उसने ये किया जान बुच के उसने आप लोगों को यहाँ पर बुलाया अंजाने में आप यहाँ पर नहीं आगे बरोडा से अंजाने में बंबई से आप यहाँ नहीं आए जान बुच के उसने आपको बुलाया मेरी बात को आप तक पहुचाया और आपके अंदर जुनून और जोश बरने का ठेका उसने जान बुच के मुझ में दिया जान बुच के आपके अंदर आग जगाने का ठेका उसने मुझ को दिया और मैं आपके सामने खड़े रेके बात कर रहा हूँ ताके आप लोग जब जान बूच के इसको मदद करेंगे आने वाले तीस दिन में अगर हर इंसान ने छे-छे आदमी को जोड़ा यहाँ पर बैटा हुआ बारा सो आदमी लोग ने अगर जान बूच के छे इंसानों को जोड़ा अगर जान बूच के आप वो सब करोगे जो आपको अच्छा ने लगता और आप छे इसे आदमी लोगो मिलो जो आपसे मिलना नहीं चाते हैं और उनसे वो बात करो जो वो आपसे करना नहीं चाते हैं जब जान बूच के आप इस तरह का इफ़र डालेंगे और जान पे खेल के काम जब करेंगे तो करीबन छे से साथ हजार आदमी जुड़ जाएगा और रातो रात एक आदमी डाइमंड बन जाएगा जिन्दगी में आज तक कभी अंजाने में कुछ हुआ नहीं है जिन्दगी में आज तक कभी कुछ गलती से हुआ नहीं है जिन्दगी में अगर कोई बच्चा 95% लाता है तो वो विचारा जान बूच के एक्जाम के पहले बैड़ के रोज पढ़ता था और जो आदमी पहतिस लाया है वो जान बूच के बढ़ा नहीं सब चीज अपनी आदत के उपर है पहले तो आपको परपस सेट करना पड़ेगा और फिर चार आदते हैं जो नेटवर्क मार्केटिंग में बहुत ही इंपोर्टन्ट है सबसे पहला आदत प्रस्पेक्टिंग हैबिट्स जिसको बोलते हैं लिस्ट बनाना सेकेंड हैबिट्स जान बूच के अपने सिस्टम में डालना है अपने अंदर डालना है अपने परसनेलिटी में लाना है सबसे पहला तो जोर से बोलिए सबसे पहला हैबिट लाउडली एक आवाज में मैं जब फोर बोलूँगा तब बोलना साथ में प्रस्पेक्टिंग हैबिट्स करके वन तू त्री फोर नमबर टू नमबर त्री नमबर फोर ये चार हैबिट्स है जो आपको जान बुचके डालनी पड़ेगी आपकी परस्पेक्टिंग हैबिट्स सबसे पहला प्रस्पेक्टिंग हैबिट्स बहुत सारे लोग बुच्चे हैं सर कौन है मेरा प्रस्पेक्स कौन है मेरा प्रस्पेक्ट और मुझे जान बुच के क्या करना पड़ेगा जान बुच के मुझे क्या करना पड़ेगा well successful network काम करने वाले जो top के leaders होते है वो एक चीज समझ गए वो एक चीज बराबर समझ गए successful network वाले जो एक बात समझ गए वो क्या है कि आसान है उन लोगों को जुड़ाना जो जुड़ना नहीं चाते है आसान है उन लोगों को जुड़ाना जो जुड़ना नहीं चाता है मुश्किल है उन लोगों को धूनना जो जुड़ना चाते है क्या कहा आसान है उन लोग को जोड़ना जो जोड़ना नहीं चाहते हैं, बहुत मुश्किल है उनको धूढ़ना जो जोड़ना चाहते है, बहुत सारे लोग आसान काम करने के चाहते हैं, जो मुश्किल काम करते हैं, वो लोग उसको धूढ़ रहे हैं जो जोड़ना चाहते है और ऐसा एक कुत्ता अलाइब नहीं है, जिन्दा ही नहीं है, जितने हैं उसको जुड़ने का नहीं है, जितने हैं उसको जुड़ने का नहीं है, जितने लोग हैं उसको मेरा ट्रेनिंग नहीं चाहिए, आसान है उन लोग को धुड़ना जिसको मेरी ट्रेनिंग नहीं मुश्किल है उन लोगों को धुणना जो मर मर के मेरी ट्रेनिंग करना चाते हैं दुर्बिल्ला के धुणने जाओ तो मेरे को एक आदमी नहीं मिले जिसको ट्रेनिंग करना है क्योंकि अगर ऐसी बात है तो आप मेंसे 1200 लोगों ने पिछले 6 मेने में कौन से कौन से ट्रेनिंग प्रोग्राम अपने जेब से बड़ा खर्चा करके अपने जेब से बड़ा खर्चा करके नेटवर्क के भार जाके अपने इंप्रूमेंट के लिए बहुत सारा ट्रेनिंग करके अपने आपको डेवलप किया ऐसा आपने कितना investment किया और पिछले तीन मैने में महेश भाय पिछले दीन मैने में आपने कितने sales के उपर books खरीदे आपने पिछले तीन मैने में कितने sales के उपर books खरीदें, आपने, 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 आपने ,griff तो मैंने कम से कम 10 आदमी को पुचा आपने sales के ऑपर को एक book खरीदें, Sings आपको तो छोड़ो पर सो खरीदें , आपकी मातित ही नहीं हो कियोंकि आपकी आपको वो सब आदते हैं जो आपको अच्छा नहीं लगता और आप उन लोह को मिल रहे हैं जो आपसे बिलना नहीं चाहते हैं और उन्से उन भात कर रहे हैं जो को कर नहीं चाहते हैं तो आपकी आदत सेट है, आपने परसों के दिन book खरीदा अब यह मैं दस आइटम को पूछा अब वो मैडम मुंडी नीचे करके बैठी है वो यह सोच रहे हैं कि मेरे से नहीं पूछा जाए हाँ मैं यहाँ पर भोल सकता हूँ यह पूरे हजार बारह सो आदमी में दस आदमी से भी जादा आदमी ने एक भी किताब पिछले एक मैने में नहीं खरीदा आपने अपने उपर इन्वेस्टमेंट नहीं किया आप देर्फोर दुनिया में अगर नायर साब को ट्रेन करना है तो आपके जैसे आइटम लोग मिलेंगे मेरे को जिन्नों ने एक रुपिया अपना उपर खर्चा नहीं किया ट्रेनिंग के लिए या बुक के लिए या वीडियो के लिए तो मुझे आपको ही पकड़ना है और जब मैं आपके पास आओंगा तो आप बोलेंगे मुझे ट्रेनिंग नहीं चाहिए तो दुनिया में जिसको ट्रेनिंग चाहिए वो है ही नहीं जो नहीं चाहिए भरा हुआ है दुनिया and therefore successful network का leaders एक बात समझ गया कि आसान है prospect list बनाना उन लोगों का जो जुड़ना नहीं चाहते मुश्किल है list बनाना उन लोगों का जो जुड़ना चाहते हैं जो जो दिमाग वाले network के leaders हैं क्यों वो लोग ये करते हैं because जिसको जुड़ना था network में वो already जुड़ गया और जिसको because those who want जिसको जिसको चाहत थी चाहत want जिसको चाहत थी वो already जुड़ गया और जिसको जरुत है उसके पास जाओ तो ना बोलेगा जिसको जरुत है need need याने जरुत want याने चाहत यानि जिसको चाहत है वो आलरेड़ी नेटवर्क में जुड़ गया अगर आप मार्केट में जाएंगे तो आपको चाहत वाले लोग नहीं मिलेंगे आपको صिर्फ कौन मिलेगा जरूत वाले लोग और जरूत वाले लोगों को जैसी हम बोलेंगे अच्छली उसको जरुत है उसको एक्छली जरुत है लेकिन चाहत नहीं है उस जरुत को चाहत में कनवर्ट करना है हमें उस जरुत को चाहत में कनवर्ट करनी है नीड को वांट में कनवर्ट करनी है हर आदमी को गाड़ी की जरुत है चाहत नहीं तो उस जरुत को चाहत में कनवर्ट करना पड़ेगा अपने को और चाहत वाले को मिलोगे तो वो जुड़ जाएगा जरुत वाले को मिलोगे वो जुड़ेगा नहीं और दुनिया में सब जुरूत वाले ही है, चाहत वाला तो खुदी कर रहा है, उसको कोई किसी की जुरूत नहीं है And therefore, तुम्हें कौन मिलेगा, आने वाले दस सालों में, कौन लोग मिलेंगे, जिसको सिर्फ, जिसको सिर्फ, जुरूत है, चाहत नहीं है तो, सबसे पहली आदत, प्रॉस्पेक्टिंग करो, और ऐसे आदमी को धूंडो, जिसको सिर्फ, जिसको सिर्फ, जुरूत है, चाहत नहीं और अपनी बात, और अपनी परसनेलिटी, और अपने कमपनी के प्रोड़क्स, और अपने कमपनी के बैगराउंड, और अपने लीडरों के साथ मुलाकात करके, उनके अंदर उस जुरूत को चाहत बना लो ऐसे लोगों को धूंड के जिसको नीड है और वांट में कनवर्ट करना आसान है लेकिन ऐसे लोगों के खोज में निकलना जो एकदम बिस्परेटली या पागलपन के साथ नेटवर्क में जूड़ना चाहता था ऐसे लोगों को मिलना बहुत ही मुश्किल है देरफोर आज के बाद मुझे जब मैं सेल्समें था मुझे बहुत आसान था उन लोगों को मिलना जिसको मेरी वैक्यूम क्लिनर नहीं चाहिए और मैं उसी को धूंड रहा था जिसको वैक्यूम क्लिनर नहीं चाहिए क्योंकि जिसको चाहिए उसने अल्रेटी खरीद लिया जिसको चाहिए उसने तो फोन और मार्किट में जाके दुकान में जाके अपराड से खुदी खरीद लिया और जितने इंडिया में लोग बचे हुए थे उसको मेरी वैक्उम क्लिनर की जुरूती नहीं थी जिसको सिर्फ जरूत है चाहत नहीं और अगर ऐसा जब हो गया तो आज का प्रोस्पेक्ट आज के बाद कौन हो गया अगर ये बात हो जाती है तो आज के बाद आपका प्रोस्पेक्ट कौन हो गया इनसान के माफ़त दो पैर से साथ चलने वाला कोई भी आइटम कहीं पर भी मिल गया तो आज के बाद आपका प्रोस्पेक्ट हो गया कोई भी कोई भी आपका प्रोस्पेक बन गया क्योंकि जबी भी आप उसके पास जाओगे वो किस चीद से चालू करेगा मुझे नहीं चाहिए यह तो शुरुवात है आगे बढ़ने के लिए तो पहला ना से ही शुरुवात होती है हर मौबबत की शुरुवात भी ना से ही होती है एन देरफोर आप आज के बाद ऐसा कोई आत्मी को दूढ़ने के चकर में नहीं जाओ जो आपको बोले महेश भाई आप किदर थे मेरको तो नेटवर्क में जुढ़ना था मैं कितने साल से आपके इंतजार में था आप किदर थे चलो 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 जल्दी से बताओ क्या फॉम बरने का है ऐसे लोगों के इंतजार में भी न रहना ऐसे लोगों को दूढ़ना ही नहीं क्योंकि उनका अल्रेडी अंतिम संसकार हो चुका है अब जितने बच्चे हुए है इस दुनिया में जितने बच्चे हुए है जिसको तुम मिलोगे वो ना से ही शुरू करेगा उसने ना बोला तो खुश हो जाना क्योंकि प्रोग्रेस हो रहा है मैं कभी हां बोलने के इंतजार मैं कभी थाई ना बोलने वाला आदमी को धूंडी ने रहा था उसके लिए मुझे कभी कोई तकलीफ ही नहीं हुए मैं तो ना बोलने वाले कोई धूंड रहा था उसको ही तो मैं हां बोलवाऊंगा वहां तो मैं अपनी कलाकारी वापरूंगा न, अपना नॉलेज वापरूंगा, अपना कमपनी वापरूंगा, अपना लीडर का एडिफिकेशन करके उसको वापरूंगा, अपने सेमिनार में लेके जाऊंगा, उसको लेके आके उसको गरम करूंगा, थंडा है वो, उसको मैं गरम करूँगा ना, तुम बोलते हैं एक दिम रेडी मेड आइटम चाहिए, अरे सब को गरम करना पड़ता है, सब को लाना पड़ता है, बहुत बड़ा काम है बो, and please understand there is a lot of work, अब पहला हबिट तो हो गयाने के आपके पास अभी प्रोस्पेक्ट की तो कोई कमी नी, गुजराच शेहर के अंदर या बंबई में इनसान के मापत दो पेर से गुमने वाला कोई भी आइटम को पकड़ सकते हो आप, क्योंकि वो तुम्हारा प्रोस्पेक्ट है, और वो ना बोले का, तो कोई टेंशन ही में लेने का, सब ना से ही शुरू होने वाला है, तो खुश रहने का, क्योंकि वाज तक कभी कोई आत्मी हाँ बोलने वाला बाइस साल में नहीं मिला, किसी को मेरी वैक्यूम क्लियनर नहीं चाहिए, किसी को मेरा फायर एक्स्टिंगिश, जबी भी जाता ना, आग बुजाने का और डबा बेस्साद हम है, फायर एक्स्टिंगिशर, तुम मेरे को बता हो, ये जो बारा सो लोग यहां बैठे हैं, आप मेंसे कितने लोग के लाइफ में आग लगी है, एक्च्छल आग, हाथ उठाओ, मतलब कोई आग लग गया, एक्सिडेंट हो गया, भेंकर, और आप उसमें से भार निकल गया, ऐसे कितने लोग हैं, एक, दो, तीन, चार, पाच, बारा सो, अब जब में वो जो मशीन लेके, इनके पास जाऊना, मैं बोला, सर, सी स्पायर, ये तो लपक लेंगे मिरेको, क्योंकि इनकी जली है, अब बाकी जो ग्यारा सो पच्चनो, आदमी जो इदर बैटा, 1195, उसकी तो कभी जली नहीं, उसको मैं बोल रहा हूँ, तेरी जली तो ये वापर न, बोलता है लेकिन जलेगी नहीं, इतने साल में जली नहीं, तो आप कैसे जलेगा, Are you getting my point? So, मैं घदा हूँ, मैं घदा हूँ, तो मैं पांच जन को धूंड रहा हूँ, मैं अक्कल वाला हूँ, मैं इनको धूंडी नहरा हूँ, मैं किसको धूंड रहा हूँ, 1100, क्योंकि अगर ये पांच मिल भी गया हूँ, तो अभी मेरी गाड़ी नहीं आएगी, Are you with me? ये मिल भी गया है, इसको मैं कितना बेचूंगा? पांच, दस, पच्चीस, पीस, लेकिन मैं अगर 1100 आदमी के पास गया हूँ, तो मैं 300 को दो बेच सकता हूँ, तो मेरी गाड़ी आएगी, उन लोगों से मिलके जो मुझसे मिलना, और उनसे वो बात करके जो मुझसे करना, ये गेम मेरे को समझ में आगया, क्योंकि मैं मिला ही उस आदमी को जो मुझसे मिलना नहीं चाहता, जिसको मेरी प्रोड़क्ट ही नहीं चाहिए, जिसको मेरे साथ जूडने का ही नहीं है, तेरे को नहीं जूडने का है, लेकिन मेरे को जूडाने का है ना? है हई हुआ फो यह बात जो ठोक के ख स­kוט हो जाता है आपके मन में और जब आप कि सी को जुडाते हो तो कोई को ब्लिश हो बर्बात करते हो यस और नो नो जब मैंने अगर किसी को ब्एच दिया और अगर मैंने किसी को ट्रेनिंग दे दिया और मैंने अगर गिसी लेने के बाद उसको बड़ा मज़ा आता है उसका जीवन उसके बिना अधूरा था वो ऐसा बोलता है और उसको बहुत अच्छी तरीके से वापरता है जब तक किसी को मालूम नहीं पड़ता है कोई चीज की जरोत क्या है तब तक वो उसको न करता है and therefore, आज के बाद, you have to develop prospecting habits, list बनाओ, हम लोग कैसे list बनाते हैं, अच्छा ये मामा तो गदा आतमे, उसके पास जाके फाइदा ने, ये चाचा चा तो सलाब इसके बात करके फाइदा ने, ये अंकल, ये तो पहली ही रोएगा, ये ये तो कोई list ही नहीं बन रहा है, सुचता ह क्ली बनाओ, अभी थोड़ा चीनी कम देख के आता हूँ, क्योंकि वो बनाने के टाइम पर सोच रहा है, कौन लेगा और कौन नहीं लेगा, ये ही सोच के बनाने का एक भी नहीं लेगा, टेंशन ही नहीं है, टेंशन ही नहीं है ना, कोई नहीं लेगा, किसी को नहीं चाहि यह तेरे साथ जुडने का नहीं है, लेकिन अपने को जुडने का नहीं है, यह क्लियर रहना चाहिए, यह जिसमें क्लियर है, जो उसको जुडाने पर तुला हुआ है, जो जुडना चाहता है, उसमें तुमारी तलाकारी का कोई प्रदर्शन ही नहीं होगा, तुमारा पोटे का दर्शन होता है, exploitation होता है, तो please understand, अब calling habits, अब आपने लिस्ट बना दिया, लिस्ट बना दिया किसका, किसका, ऐसे इंसानों का, जो तुझको मिलना नहीं चाता, और तेरे से वो बात करनी नहीं चाती, जो तुझसे करना, स्वाबाविक है, जब तुझको invite करेगा, तो वो क्या बोलेगा, ना, पक्का बात है, पक्का, कोईड आउट, वेरी गूद, so, calling, inviting habits में मैंने जो सिखा है, unless you develop deliberately the habit of calling on people who are able to buy but unwilling to listen, अगर जान बूच के अगर आपने आदत नहीं डाली, उन लोगों को मिलने का, जो खरीच सकते हैं, लेकिन सुनना, अगर जान बूच के ऐसी डालोगे तो अंजाने में कुनसी आदत आ जाएगी तुम उन लोगो को मिलोगे चलो मैं भापीस रिपीट करता हूँ अगर जान बुझ के तुमने अगर जान बुझ के तुमने इफ यू डेलिबरेटली अगर ऐसी आदत नहीं डाली उन लोगो को मिलने का जो खरीच सकते हैं या अपने साथ जुड़ सकते हैं अपने प्रड़क्त खरीच सकते हैं वो नॉटिंग हैम हो या लैपटॉप हो या कोई भी हो अगर जान बुझ के हमने ऐसे आदमी लोगो को मिलने की आदत नहीं डाली जो अपना खरीद सकते हैं लेकिन मिलना अंजाने में कुन सी आदर डाल दोगे नहीं नहीं अंजाने में कुन सी आदर पड़ जाएगी उन लोगों को मिलने की जो खरीद नहीं सकते हैं लेकिन सुनना चाहते है अगर जान बुच के उसको नहीं मिलोगे जो खरीदने का ताकत रखता है या मना के उसको खरीदने का ताकत हम पैदा कर सकते हैं अगर ऐसे आदमी को मिलने की आदत नहीं डालोगे लेकिन ऐसा आदमी सुनना नहीं चाहता है तो अगर ये आदत नहीं डालोगे तो अंजाने में ऐसे लोगों को मिलोगे जो आप से मिल के बात सब सुनेंगे लेकिन जुडेंगे नहीं So अंजाने में you would have formed the habit of calling on people who are willing to listen but unable to buy So हमेशा खरीदने वाले को मिलने जाओगे तो वो मिलना नहीं चाहता ना खरीदने वाला है वो फुरसत में बैटा है आपकी बाते सुनने को तो अगर तुम्हे कोई आदमी बोलता न अरे आओ यार सब समझाओ मेरे को हलो तुमको आगे से बोल रहा है आओ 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 मेरे को सब सुनना है उसके पास तो जाने कही नहीं क्योंकि वो आइटम सला टाइम वेस्ट है वो टाइम वेस्ट है उससे आपको कभी कोई फाइदा नहीं क्योंकि उसके पात बहुत फुरसत है वो जुडने वाला ही नहीं है वो सब सुन लेगा खरीदने वाला ही नहीं है हमेशा देरफोर उन्हीं लोगों को बुलाओ जिनके पास कपैसिटी है जुडने का और खरीदने का लेकिन जब आप उसको मिलने जाते हो वो आपको न करता है ना बोलने वाला ही आपका सही प्रोस्पेक्ट है उसको मनाने में थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ना बोलने वाला ही आपका सही प्रोस्पेक्ट है एंड ये कहा जाता है जब ऐसे आदमियों को मिलोगे जो आपसे मिलना नहीं चाहता और वो आदमी के साथ आपको वो बात करनी है जो वो करना नहीं चाहता तो rejection तो is a part of life rejection is a part of life rejection is a part of life ऐसे आदमी तो reject तो करे गई आपको तो ये rejection से बहार आने के लिए बहुत साल पहले एक research हुआ था जिस research का नाम है 8 by 73 survey एक survey हुआ था network marketing के अंदर और इस research का नाम है 8 by 73 survey 8 by 73 survey 8 by 73 survey में पहला तो मैं आपको 8% वाली कहानी सुनाता हूँ और बात में मैं 73 पे जाता हूँ एक दम ध्यान से सुनना because this is the most important thing जो आपको समझ में आएगा 8 by 73 में ये कहा जाता है कि अगर 100 sales के बंदे हैं 100 network के लोग है 100 अगर network के लोग है 100 बंदे हैं तो 44% sales people जो है network में जैसे उनको पहला जापड मिलता है customer से वो give up कर देता है वो give up कर देता है जैसे मैंने आपको phone किया समझो मैंने आपको phone किया और मैंने आपको बोला कि मेरे को आप से मिलना है आप मेरे को बोलते है I am not interested मेरे को दिल्चस्पी नहीं है तो मैं वैसे बोलता है okay sir thank you तो ये कहां जाता है कि sales में 100 sales के अगर बंदे हैं तो उसमें से 44 लोग जैसे पहले rejection मिल जाता है first rejection या पहला जापड मिलता है phone पे हो सकता है या किसी के घर में हो सकता है या फिर seminar में हो सकता है यैसे इस सब seminar हो गया तो हम उसको बोलते है चलिए अभी आपको तो seminar तो बहुत बढ़िया लग गया ना तो चलो जुड़ते हैं उबल नहीं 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 मैं तो सिर्फ सुनने आया था तो उसने एक जापड मारा या फिर हमने फोन किया तो हो बोलता है आपको नहीं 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 हुआ या फिर seminar सुनके हमको उसको contact करने को नहीं हुआ क्योंकि seminar सो दुसरे दरवाजी से निकल गया और अगले दिन हम उसके घर में पहुचा तो उसने बोला ये तो जुड़ने वाला नहीं है छोड़ो इसको भले फिर आप उदर बैठ के फंदरा मिनिट बीस मिनिट उसके घर में बैठ के इदर उदर की बाते भी आप करेंगे लेकिन आपने पहले ही rejection में मन बांध लिया कि ये आदमी जुड़ने वाला ये वो salesman लोग है जिनोंने कभी कोई network के बारे में पढ़ाई नहीं की ये वो लोग है जिनोंने अभी तक अपना purpose लिखा नहीं है ये वो लोग है जिनोंने अपना profession के प्रती complete dedication दिखाया नहीं है ये वो लोग है जो बस जुड़ गए और पड़े है system में I don't know आप में से ऐसे कितने लोग है जिनको पहले ही rejection में आप give up कर देते है research ने ये प्रू किया है कि कुछ और sales के बंदे है अच्छा सौ में से अगर 44 लोग ने पहले rejection में give up कर दिया तो कितने बच गए कितने बच गए 56 56 की कहानी बताता हूँ इसमें से 22 टका salesman वो है जो पहला जापड मिलता है तो बहुत बढ़िया जवाब दे देता लेकिन second जापड customer मारता है तो वो give up कर देता जैसे कोई customer ने बोला phone पे I am not interested मेरे को दिल्चस्पी नहीं जब हमने उसको phone किया वहला ठकर साब मेरा नाम संतोष नायर है मैं secure life से बोल रहा हूँ या जो भी आपका introductory एक dialogue होता न क्या dialogue होता आपका सबगोद आप मेरे को मिलना चाहते है और Singh साब ने मेरा नाम आपको दिया है और आप मेरे को सेमिनार के लिए बुलाना चाहते है या आप मेरे को घर में मिलना चाहते है तो आपका पहला dialogue क्या होता है correct मैं आपको एक बहुत बढ़िया business opportunity दिखाना चाहता तो और मैं आगे से आपको बोल रहा I am not interested मेरे को interest है ही नहीं तो दो type के salesman होता एक जो phone बोलता है अच्छा ठीक सर जबी भी interest होगा तो आप मेरे को बता देना दूसरा एक जो होता है थोड़ा fight करने वाला वो जो पहला वाला salesman हो तो give up कर दिया ये जो 22 टका salesman है जब इसको कोई आदमी बोलता है या कोई अरुद बोलता है कि I am not interested तो एक धुआधार answer देता है क्या बोलता है क्या बोलता है I am not interested मेरे को दिल्चस्पी नहीं है आपने phone किया ये बोलके कि Mr. Nair मेरे नाम आनन ठककर है आपका नाम मेरे को Arvind Singh सापने दिया था और मेरे पास एक बहुत बढ़िया और बहतरीन business opportunity है इस सिलसिले में आद शाम को 6 बजे में आप से मिलना चाहता हूँ और मैंने आप से कहा I am not interested पहला वाला जो 44 वाला salesman उसने क्या किया phone रख दिया बोला यार ये तो होने वाला नहीं है इसको पहला rejection या seminar hall के अंदर मिला या फिर किदर भी मिला ये रख देता है लेकिन कुछ कड़क salesman होते है कुछ अच्छे salesman होते है बोलो क्या बोलते है 22 टका होते है मतलब एक objection तो बराबर handle कर लेता है बोलता I am not interested मेरे को कोई दिल्चस्पी नहीं है Sir that is exactly the reason मैं आप से मिलना चाहता हूँ क्योंकि आज तक किसी ने भी आके मेरी company आपके life का और आपका future को किस तरह से बना सकता है और आपके future को किस तरह से protect कर सकता है और आपको एक हसीन level पे कैसे लेके जा सकता है और आपका wealth multiplication और wealth creation कैसा हो सकता है इसकी गहराई में किसी ने भी आपको एक business opportunity के बारे में नहीं समझाया होगा आज शाम को 6 बजे जब मैं आपको मिलूँगा तो मैं आपको बताऊंगा कि ये business opportunity क्या है और आपको कहा आना है जिससे कि आपको पूरा clarity मिलेगा उस सुनने के बाद मेरा 100% विश्वास है कि आप interested हो जाएंगे पहले वाले को बोला I am not interested तो इसने रख दिया बोले okay sir जबी भी interest हो का बता ना second वाले ने बोला sir आज तक कभी किशी ने आखे आपको आपके future के बारे में आपके life के बारे में आपके बच्चों के बारे में उनके बविश्य के बारे में और उसको कैसा बढ़िया तरीके से जीना है और अगर आपके पास पैसा है तो wealth को कैसे multiply कर सकते हैं और अगर आपके पैसा नहीं है तो पैसे का achievement कैसे कर सकते हैं इसकी गहराई से किसी ने आपको समझाया नहीं होगा आज शाम को छे बजे जब मैं आपके घर में आके यह सब बाते बताऊंगा मेरा विश्वास है मिस्टर नायर आप इंट्रेस्टेड हो जाएंगे ऐसा डायलोग आप मारते हैं तो वो आदमी बोलता है मैं बहुत बिजी हूँ मैं बहुत बिजी हूँ तो ये जापड नंबर कितना हो गया दूसरा कितने लोग पहले जापड में भाग गये कितने लोगों की कपैसिटी है एक जापड बरदाश का दो जापड परनास करने की 22 उसने एक बरदाश किया जवाब दिया लेकिन दूसरा जैसी मिला बोला I am very busy I am very busy तो दो टाइप के salesman होते हैं एक जो बोलता है sir आप free kप होएंगे बोलता है 20 साल के बाद okay sir तो फिर 20 साल के बाद मिलते हैं sir आप कब मिल सकते हैं बोलता है मैं मिल नहीं सकता sir क्या हम मिल सकते हैं बोलता है नहीं मिल सकती sir possible है शाम को मिलना बोले नहीं मतलब अपने question के अंदर ही ना भोलने की गुंजाइस थी जब customer ने बोला I am very busy so ये पूस्ता है sir आप free होएंगे किसी इंसान को ये नहीं पूछना है कि आप free कब होते हैं so ये लोग जो है second वाले इनकी capacity एक छटका खाने की है दूसरा छटके में ये give up कर देते हैं सोला टका ऐसे salesman होते हैं जो थोड़े पड़े लिखे हैं network marketing के बहुत सारे books उन्होंने पड़ा है बहुत सारे audios और videos उन्होंने देखा है सुना है ये अच्छे किला खलाकार है dedicated workers है network में काम करने में believe करते हैं गहरे लोग है इनको जब customer ने बोला पहला जापड I am not interested इन्होंने बोला सर इसलिए ही मैं आपसे मिलना चाहता हूँ आप interested इसलिए नहीं है क्योंकि किसी ने भी आके secure life की गहराई और आपके जीवन में किस तरह का परिवर्तन हम लास सकते हैं इसके बारे में किसी ने आपको बताया नहीं होगा आज शाम को 6 बजे जब मैं आपको मिलूँगा 100% आपको हमारे और हमारे company के बारे में और अब products के बारे में विश्वास हो जाएगा और इसलिए मैं आपसे 6 बजे मिलना चाहता हूँ विल 6 बी okay और 7 बी fine customer दूसरा जापड मारा मैं तो लेकिन हो सब बराबर है आनन भाई लेकिन मैं तो बहुत busy है Mr. Nair आप कल भी busy थे आज भी busy है और कल भी busy रहने वाले busyness तो progress की निशानी है और मुझे खुशी है कि मैं busy आदमी और progressive आदमी से बात कर रहा हूँ लेकिन life में बहुत सारे uncertainties आते हैं life में बहुत सारे ups and downs आते हैं life में बहुत सारे opportunities आते हैं जिसको हम busy schedule में गवाना नहीं चाहिए और therefore और therefore आप और therefore आप ये busy schedule में ये opportunities को ना गवाए ये लिए ही आज शाम को 6 बजे मिलके ये busy schedule में ही आपको एक नई दुनिया एक नया opportunity एक नया दिशा दिखाने का मैं एक कोशिश करूँगा and therefore क्या 6 ठीक रहेगा कि 7 विल बी ओके आदमी बोलता है आने के पहले एक बार फोन कर देना तो ये बिचारे को कितना वाज आपड मिला अभी तीसरा पहला कुन सा था I am not interested दूसरा जापड मैं busy हूँ तीसरा जापड आने के पहले एक बार फोन कर देना और हम में से कहीं घदे एकदम खुश हो जाते हैं बोले हाओ मिल गया मिल गया हाँ सर हाँ सर भोन कर दूगा भोन कर दूगा अबे सलाम फस गया फस गया एक थोड़ी देर और कोशिश करता फोन पे तो तुझे अपॉंटमेंट मिल जाता आदमी ने तेर को घुमा दिया तू घुम गया तो ये भाई साब की कितनी कपैसिटी है जापड़ खाने की तीसरे पे मर जाता है लेकिन न दस टका ऐसे सेल्समेन होते हैं जिनोंने घंगा गाट जमुना गाट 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 का पानी इनोंने पिया है बहुत लोगों को फोन लगा है बहुत बुक्स वगएरा पड़ा है बड़े बड़े नेटवर्क लीडर लोग के साथ घूमके ये घाट-गाट का पानी पीके बैठा हुआ एकदम कड़क और पावर्फुल सेल्समेन है इसने नेटवर्क को समझा है इसमें लोगों को देखा है इसने कई ना बोलने वाले को अंदर किया है इसको जब लोग बोलते हैं I am not interested sir that is exactly the reason मैं आज शाम को आपको मिलना चाता हूँ क्योंकि आप सा किसी ने भी आख के secure life आपके जीवन को किस तरह से बदल सकता है और आपके future में किस तरह की रंगीनिया ला सकती है ये बारे में किसी ने आपको समझाया ने होगा और आज श इसी schedule में जीवन में आने वाले बहुत सारे opportunities को हजारों आत्मी घवा देते हैं और मैं नहीं चाहता हूँ कि ऐसा busy person आप यह opportunity को घवाए और जब आप यह opportunity को देखेंगे तो आपको एसास होगा कि आपका busy schedule को कम busy कैसे किया जाए उसका facility भी यही opportunity के through अबर के आ सकता है इस किसी मुद्धे पर बात करने के लिए आज शाम को 6 बज़े मैं आपसे मिलना चाहता हूँ आत्मी बोलता है काम कर आने के पहले phone कर देना बहुत सर आपके busy आदमी को बार बार phone करके मैं तकलीफ नहीं देना चाहता हूँ आज शाम का 6 बज़े का अपना appointment confirm है fix है किसी कारण मिस्टर नायर आप मुझसे नहीं मिल सके तो एक काम करना सर आपकी secretary या assistant या आप किसी को भी बोलके हमारा जो appointment उसको reschedule कीजे लेकिन आज का शाम का appointment fix है सर मेरा number जल्दी से लिख लीजिए सर 9820127481 तो सर 6 बज़े शाम को मिलेंगे तो कहने का मतलब यह है कि फिर इसको बोलते है मेरे पास अभी पैसा नहीं है वो एक और छोड़ देता है बोले आप मेरे को बुलाएंगे उसमें जूडने के लिए पैसा लगे मेरे पास तो पैसा है ही नहीं तो यह बोलता है sir कब तक आएगा पैसा वो बोलता है 200 साल लग गया इसका जूस कितने में निकला चौथे में कस्टमर ने पहला जापड मारा इसने रिटरन मारा कस्टमर ने दूसरा मारा इसने रिटरन मारा कस्टमर ने तीसरा मारा इसने रिटरन मारा कस्टमर ने चौथा मारा इसका वारंटी खतम हो गया लेकिन तो कितने लोग भाग गए एक जापड, दो जापड, तीन या चार फोन पे, या घर के अंदर भी या किसी को मिलो ना, तो भी हो चार जापड मारता है, और अगर कोई सेमिनार में मिल जाओ, सेमिनार खतम होने के बाद, जब अपन उसको कौर्नर में लेके जाके, क्या बोलता है वैगंदर, वैगं तो हम में से जो एकदम दुखी आत्मा होते हैं, वो पहले में बोलता है, साला फल्तू में इसको बुलाया, इसका शकल से मेरे को मालू में जुड़ेगा नहीं करके, ऐसा बोलके हम उसको नकार देते हैं, कोई-कोई जो है, थोड़ा कड़क है, एक जापड मिला, वो वेनि में इसने पटा दिया, दूसरा मिला, यह निराष्ट हो जाता है, बलता है, यार, यह मेरो नहीं लगता जुड़ेगा, एक ऐसा क्याटेगरी का सेल्समेन होता है, जो और थोड़ा कड़क है, उसको एक जापड मिला, दो मिला, खड़ा था वो, तीसरा मिला, तो बलता है, इतना मत मार, अब नहीं सहा जाता है, कोई-कोई है, जिसको एक जापड मारो, दो मारो, तीन मारो, चोथा मारे तो बोले, बस यह, मैं सोचतों, नेटवर्क से मैं ही निकल जाओं करेगा, तो कितने लोग है, जो या तो एक जापड, दो, या तीन, या चार में छोड़ देते हैं, कितने लोग हो गए, टोटल, 92, 44, प्लस 22, प्लस 16, प्लस 10, तो कितने बज गए, हा, तो 92 परसंट ओपीपल, या तो पहला जापड में, दूसरा जापड में, तीसरा या चोथे में सेल को, या कनवर्जन को गिव अप कर देते हैं, वो वेन्यू में हो सकता है, फोन पे हो सकता है, किसी के घर में हो सकता है, लेकिन ये गिव अप जरूर करते हैं, ये 92 परसंट पीपल, कितने बज गए, 8 परसंट, ये वो लोग हैं, जिन्होंने गंगा, जमुना, सरस्वती कावेरी, साबरमती, सभी लाटों का पानी पिया, इन्होंने पानी पिया ही निये, कहीं उको पिलाया है, ये खुद नाये भी है उदर, ये खुद नाये भी है, और बहुतों को नहला है भी है होल सेल में नहला है इसको तू एक जापड मार दो मार तीन मार चार मार पांच मार तू मार मार के ठक जाएगा ये खा खा के ठकेगा नहीं इसको तू कुछ भी बोल इसके पास जवाब है तू बोल पैसे नहीं है, तो वो यह जवाब दे, तू बोलेगा मैं सोच के बताऊंगा, तो यह जवाब देगा, तू बोलेगा मैं इंटरेस्टेड नहीं है, तो जवाब देगा, मैं बिजी हूँ, यह जवाब देगा, मैं आत्मत्या करना चाहता हूं, यह जवाब देगा, कि तू नेटवर्क जुड़के डाइमंड बनके मर साला अलब ये आत्मी को जो गंगा के टट पे खड़े रहे के उड़ी मारने वाला ता आत्मत्या को ये उसको बोलता है रुख जा बेटा इदरा एक काम कर डाइमंड बन जा उसके बाद मैं तिरको खुद यहां लाके और ओ आत्मी जुड़के डाइमंड बनके आत्मत्या कर देता है मनले इसकी इतनी कपैसिटी है ये बहुती बहुती खेला हुआ पड़ा लिखा नेटवर्क मार्केटिंग में जितने भी बुक्स लिखे हैं अंगरे जी में जितने भुक्स लिखें हिंदी में जितने भुक्स लिखें सब को इसने पढ़के चाट लिया इसको अंगरे जी का एक वर्ड नहीं आता इसने क्या किया है इसने चार हजा रुपया का एक आइटम को भाड़े पे रखा है जिसको बहुत अच्छी अंगरे जी आती ये उसको बुग खरीद के देता और तू पढ़को समझ जा चुछ आघ् Yout एनकरी टीट्ट अंगरे जी ने याती या ती लेकिन अगर ये वुक मेर अगर ये बुक में, नेटवर्क मार्केटिंग के ये बुक के अंदर अंगरेजी में लिखा हुआ 25 आइडिया है, ये आइडिया मेरे को चाहिए, मेरे को पढ़ने को नहीं आता, तो ये 4000 में एक आइटम को बिठा देता है, बोले चार बुक दूँगा, एक एक बुक का एक हजार, तेरा काम में बुक पढ़ना तू भी कम किया है न, तो ये बुक पढ़ मेरे को समझा, हिंदी में समझा न, गुजराती में समझा, ये बोलता है न, बहुती, क्या बोलती इसको, बहुती, बागल आदमी, इसको तुम हराने सकते, इसको तुम हराने सकते, इसके पास बेशरमी की डिगरी है इसको शरम आती नहीं है इसने सभी आडियो वीडियो सब सुन लिया है जितने ट्रेनिंग प्रोग्राम होते हैं सब एटेंड करता है यह जितने बड़े बड़े खिलाडी हैं उनके जाके सलाम मारके उनसे सब सीख के आता है यह network का king बोला जाता है और यही 8 टका लोग है जो 80 टका business लाते हैं network में